Hrithik Roshan ने हालिया इंटरव्यू में बताया कि War की शूटिंग के दौरान वो बड़े बीमार महसूस कर रहे थे। उन्हें ऐसा लग रहा था कि वो मर जाएंगे, क्योंकि वो फिल्म में अपने किरदार के लिए परफेक्ट होना और दिखना चाहते थे। War Hrithik Roshan के करियर की सबसे सफल फिल्मों में से एक रही। फिल्म ने देश भर से 300 करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। इसमें ऋतिक ने एक स्पाई का रोल किया था। सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म में टाइगर श्रॉफ और वानी कपूर ने भी काम किया था। Hrithik Roshan ने हाल ही में फिटनेस ट्रेनर क्रिस गेटिन को एक इंटरव्यू दिया। यहाँ उन्होंने अपनी बॉडी और हेल्थ के बारे में बात की। उनका कहना था कि War फिल्म की जो मांग थी वो इसके लिए तैयार नहीं थे। इस बाबत विस्तार से बात करते हुए वो कहते हैं, ये मेरी उम्र की बात थी, मेरी बॉडी की बात थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं मर रहा हूँ। कुछ रातों को जब मैं शूटिंग और ट्रेनिंग से लौट कर घर आता था तो मैं श्योर नहीं होता था कि मैं सुबह जागूंगा या नहीं, क्योंकि War फिल्म के लिए खुद को तैयार करना उन्हें बहुत बड़ा चैलेंज लग रहा था। War से पहले ऋतिक सुपर थर्टी नाम की फिल्म में नजर आए थे। ये मैथमेटिशियन आनंद कुमार का बायोपिक था। इस फिल्म में उन्हें एक बल्कि शरीर वाले लुक में दिखना था, जबकि War में उन्हें सिक्स पैक एब्स चाहिए थे। ऋतिक का कहना है कि वो हमेशा चीज़ों को परफेक्ट तरीके से करना चाहते हैं, मगर इस बार उन्हें ये डर सता रहा था कि फिल्म की मांग के मुताबिक अगर वो खुद को तैयार नहीं कर पाए तो क्या होगा, कहीं लोगों को ये तो नहीं लगने लगेगा कि वो वैसे नहीं रहे जैसे हुआ करते थे। हालांकि ये सोचना बहुत टॉक्सिक तरीका है। ये बात ऋतिक को भी इस प्रोसेस के दौरान समझ आई। वो कहते हैं, मैं perfection के चक्कर में अपने भीतर कुछ बर्बाद कर रहा था और मेरा मानना है कि उस चीज़ का असर मेरे दिमाग और शरीर दोनों पर पड़ा, क्योंकि इस फिल्म के बाद मैं एड्रेनल फटीग में चला गया। इस वजह से अगले तीन चार महीनों तक मैं ट्रेनिंग नहीं कर पाया। मुझे अच्छा सा नहीं लग रहा था। मैं डिप्रेशन की कगार पर पहुंच चुका था। मैं एकदम गुम हुआ सा महसूस कर रहा था। तब मुझे एहसास हुआ कि मुझे अपनी लाइफ में बदलाव की ज़रूरत है। एड्रेनल फटीग एक मेंटल कंडीशन है। ये लंबे समय तक होने वाले गंभीर स्ट्रेस की वजह से पनपता है। इसकी वजह से लोगों को ब्रोंकाइटिस, फ्लू, निमोनिया, डिप्रेशन और एंजाइटी अटैक्स हो सकते हैं। ऋतिक इसी सिचुएशन से गुजर रहे थे, मगर वो अपने जीवन में ज़रूरी बदलाव लेकर आए, इसलिए अब वो बेहतर मानसिक अवस्था में है। Hrithik Roshan इन दिनों दीपिका पादुकोण और अनिल कपूर के साथ फिल्म फाइटर की शूटिंग में व्यस्त हैं। इस फिल्म को भी सिद्धार्थ आनंद डायरेक्ट कर रहे हैं। फाइटर 25 जनवरी 2024 को रिलीज के लिए शेड्यूल है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी श्वेतांक ने। मैं निहारिका यादव। देखते रहिए Lallantop Cinema। शुक्रिया।